नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। क्लास नाइन्थ NCERT किताब चल रही है हिस्ट्री की और ये चैप्टर नंबर 3 की मैं शुरुआत कर रहा हूँ। मुझे पता है कि NCERT की वीडियोस थोड़ा लेट आ रही है दोस्तों, बट मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपके लिए समय समय पे वीडियो लाता रहूँ। यहाँ पे बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक नाजिज्म नाम की थ्योरी और राइज ऑफ हिटलर। ये जो चैप्टर है अप्रॉक्सीमेटली 26 पन्नों का है, तो एक से बहुत ज़्यादा वीडियोस लगेंगी, मोस्ट प्रॉब्ली 6 से 7 वीडियोस लगनी चाहिए, ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। एक कहानी बताई जा रही है यहाँ पे और कहानी के माध्यम से ये बताने की कोशिश की जा रही है कि भाई उस समय पे 1945 के समय पे जब Second World War खत्म होने वाला था, किस प्रकार का माहौल था, कितना दर्दनाक और भयानक माहौल था। स्प्रिंग था 1945 का। जर्मनी में ये जो स्प्रिंग का सीजन है ये अप्रैल मई के लगभग आता है, ठीक है। तो 1945 स्प्रिंग की बात है। इस समय तक जो जर्मन फोर्सेस थी वो ऑलरेडी हारने लगी थी। एक 11 साल का जर्मन बच्चा रात में सो रहा था, उसका नाम था हेलमेट। बेड में सो रहा था वो, उसने अपने पेरेंट्स को बात करते हुए सुना। उसका जो फादर था, he was a prominent physician, और इसके जो पेरेंट्स थे, फादर और मदर, बहुत ही सीरियस टोन में बात कर रहे थे। और यहाँ पे जो फादर था वो अपनी वाइफ को क्या बोल रहा था कि समय आ गया है कि अब मैं अपनी या तो पूरी फैमिली को मार दूं या फिर मैं खुद अकेले सुसाइड कर लूं। अब देखिए बहुत बड़ी बात है, एक फादर अपनी वाइफ से, एक हस्बैंड अपनी वाइफ से बोल रहा है कि या तो मैं अपने आप को मार लूं या पूरी फैमिली को मार लूं। और ये बच्चा सुन रहा है, एक सो रहा हुआ बच्चा दूसरे कमरे में सो रहा है, वो सुन रहा है। आप सोचिए कितना भयंकर और कितना दर्दनाक है। उसका फादर बोल रहा था कि हम लोग जंग में हार चुके हैं और ये एलाइज आएंगे और वही करेंगे हमारे साथ जो कि हमने क्रिपल्ड और ज्यूज के साथ किया है। जर्मनी में नाजिज्म नाम की जो फिलॉसफी थी जिसको लीड कर रहा था हिटलर, इस फिलॉसफी के अंदर बहुत से ज्यूज को मारा गया और बहुत से जर्मन सिटीजन्स को मारा गया जो क्रिपल्ड थे, जो कि लायक नहीं थे। तो होता है ना कि किसी भी आबादी में कुछ लोग होते हैं जो नहीं बोल पाते, उनके पैर में प्रॉब्लम है, हाथ में प्रॉब्लम है, ठीक है। इंडिया में उनको दिव्यांग बोला जाता है, कहीं ना कहीं हमारे प्रधानमंत्री साहब उनको दिव्यांग बोलते हैं। तो क्रिपल्ड और ज्यूज को जिस तरीके से हमने मारा है वो हमें मारेंगे, ऐसा बोल रहा है हेलमेट का फादर। नेक्स्ट डे हेलमेट को उसका फादर और फैमिली वुड्स में गई। वुड्स मतलब वहां पे आसपास के फॉरेस्ट में जाके उन्होंने पिकनिक मंगाया और वो उनका आखिरी हैप्पी टाइम था। वो लोग ओल्ड चिल्ड्रन सॉन्ग्स गा रहे थे और बाद में अपने ऑफिस में हेलमेट के फादर ने अपने आप को मार लिया। वो एक फिजिशियन था। और फिर हेलमेट ने खुद ये देखा कि उसका जो फादर का जो खून से रंगी हुई जो यूनिफॉर्म थी उसको फैमिली के फायर प्लेस में जलाया जा रहा था। मतलब हेलमेट इतना ज्यादा डर गया था। हेलमेट को एक बात तो याद थी कि उसका फादर बोल रहा था कि या मैं अकेले मरूं या पूरी फैमिली को मारूं। अब फादर ने तो सुसाइड करके अपने आप को मार लिया, हेलमेट को लगा कि अब मुझे मार दिया जाएगा।
तो हेलमेट ने खाना ही घर पे खाना बंद कर दिया। नौ साल तक उसने घर पे खाना ही नहीं खाया। उसको लगा कि उसकी माँ ही उसके खाने में जहर मिला के उसको मार देगी। उस समय पे हेलमेट डरा हुआ था। हेलमेट ये समझ नहीं पाया कि उसका फादर कौन था। उसका फादर नाजी था। नाजी मतलब जो नाजिज्म की फिलोसफी को फॉलो करते हैं। और किसका सपोर्टर था? एडोल्फ हिटलर का सपोर्टर था। एडोल्फ हिटलर के बारे में हम सबने सुना है, नाजिज्म के बारे में हम सबने सुना है, बट इस फिलोसफी को हम में से बहुत सारे लोग समझ नहीं पाते। एग्जैक्टली फिलोसफी क्या है ये हम नहीं जानते, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। हिटलर का जो डिटर्मिनेशन था ना जर्मनी को एक बहुत बड़ी ताकत बनाने का, वो डिटर्मिनेशन उस लेवल पे चला गया, उस क्रूडनेस, उस क्रूएलनेस के लेवल पे चला गया कि सही गलत ये हिटलर को समझ में आना बंद हो गया। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर दीजिए। मुझे हेल्प करने के लिए और मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के मेंबर ही बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाया करेगी। अब ये तो एनसीईआरटी है, इसकी पीडीएफ लेके आप क्या ही करोगे, तो फ्री ही मिलता है एनसीईआरटी की वेबसाइट पे। जितनी भी मैं करंट अफेयर्स की वीडियो बनाता हूँ उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और हिटलर का जो सपना था कि जर्मनी को एक माइटी एम्पायर बनाएंगे, हिटलर ने ऑलरेडी जर्मनी को एक माइटी एम्पायर बना दिया था, बट पूरी दुनिया को जीत लेना ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। कहीं ना कहीं हिटलर ने जर्मनी को माइटी पावर बनाने के चक्कर में बहुत सी गलत चीजें करी हैं, और उस गलत चीजों में एक जो बहुत बड़ी गलत चीज थी वो थी ज्यूस को मारना। भाई होलोकास्ट चला दिया, ज्यूस को मारने लगे, मतलब बेमतलब एक कम्युनिटी को आप आइडेंटिफाई करके मार रहे हो, ये चीज वहां पे चालू थी। तो ये जो नाजिज्म नाम की फिलॉसफी है ना, ये नाजिज्म नाम की फिलॉसफी बिल्कुल ही अलग है। नाजिज्म की फिलॉसफी केवल ये नहीं है कि आप ज्यूस को मार रहे हो, नाजिज्म की फिलॉसफी केवल ये नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर ग्रुप को दूसरों से ज्यादा सुपीरियर समझ रहे हो या फिर आप जर्मनी को माइटी बनाना चाहते हो। नाजिज्म एक स्ट्रक्चर ऑफ आइडियाज है जो कि वर्ल्ड और पॉलिटिक्स को अलग प्रकार से देखता है, और यहां पे हिटलर इसी अलग प्रकार से पूरी दुनिया में अपना दबदबा और धाक जमाना चाहता था, बट कहीं ना कहीं ये धाक अनसस्टेनेबल थी, वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं थी जो कि हिटलर सोच गया था। और हम लोग इस चैप्टर में यही समझने की कोशिश करेंगे कि ये नाजिज्म था क्या, क्यों हेलमत के फादर ने अपने आप को मार दिया, वो क्यों डरा हुआ था, और हेलमत का तो डरना तय था क्योंकि वो एक बच्चा था। मई 1945 में जर्मनी ने एलाइज के सामने सरेंडर कर दिया। सितंबर में खत्म हुआ ऑफिशियली वर्ल्ड वॉर। मई 1945 जर्मनी एलाइज के सामने सरेंडर हो गया। जर्मनी में जो हिटलर था, हिट था, हिटलर को पता था कि मैं हार चुका हूं। हिटलर का जो प्रोपोगंडा मिनिस्टर था गोबेल्स, उसको भी मालूम था हार चुका हूं। तो हिटलर ने, गोबेल्स ने, गोबेल्स की पूरी फैमिली ने कलेक्टिवली सुसाइड कमिट कर लिया बर्लिन के बंकर में अप्रैल 1945 में। उसके बाद एक इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल बनाया गया न्यूरमबर्ग नाम की जगह पे, और यहाँ पे जिन्हों जो भी नाजी फिलॉसफी को फॉलो करने वाले लोग थे, जिन्होंने war crimes किए थे, चाहे उनको आप क्राइम्स अगेंस्ट पीस बोलिए, चाहे आप उनको war crimes बोलिए, चाहे आप उनको क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी बोलिए, उनको प्रोसिक्यूट करने के लिए यहाँ पे इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल बनाया गया। ठीक है, यहाँ पे इस ट्राइब्यूनल में क्या बात हुई कि जर्मनी ने वॉर के दौरान क्या-क्या किया, स्पेशली वो हरकतें जिनको क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी कहा गया, जहाँ पे मॉरल और एथिकल क्वेश्चंस उठते हैं, जहाँ पे पूरे के पूरे हॉलोकास्ट की बात होती है कि मतलब एक पर्सन एक दूसरी कम्युनिटी का तो आप उसको मार दोगे, ठीक है ना, बहुत ही ज्यादा क्रूड चीजें हैं ये। यहाँ पे एलाइड पावर्स कौन है, एलाइज कौन है? एलाइज हैं भाई एलाइड पावर्स, जिनमें टॉप पे कौन थे, यूके और फ्रांस। 1941 में यूके और फ्रांस के सपोर्ट में कौन-कौन आ गया, यूएसएसआर और यूएसए। 1939 तक, 1939 में वॉर शुरू हुआ है। शुरुआत में से वॉर में कौन इन्वॉल्व था, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस। यूएसएसआर और यूएसए कूद पड़े जंग में 1941 में। इनफैक्ट शुरू में तो यूएसएसआर और जर्मनी दोस्त से नजर आ रहे थे, पर बाद में हिटलर ने यूएसएसआर से भी पंगा ले लिया और यूएसएसआर अलाइज की तरफ चला गया। अगेंस्ट कौन लड़ रहा था, अलाइड पावर्स के एक्सिस पावर्स लड़ रही थी, जिसमें एक है जर्मनी, एक है इटली और एक है जापान। इन्हीं एक्सिस पावर्स से मदद लेके सुभाष चंद्र बोस साहब ने इंडिया को आजादी दिलाने की कोशिश की थी। यहाँ पे आपको हिटलर नजर आ रहा है और गोबल्स नजर आ रहा है, 1932 की बात है। ये रहे भैया हिटलर भाई और ये रहे आपके गोबल्स साहब, ठीक है। एक समय पे इन्होंने हिस्ट्री में ऐसे काम किए हैं जो कि जब तक ह्यूमैनिटी रहेगी तब तक इनकी करी हुई चीजें याद आएंगी, हालांकि एक निगेटिव वे में याद की जाएंगी बट याद की जाएंगी। अब बात करते हैं Second World War जब चल रहा था, जर्मनी ने बहुत से गलत काम किए हैं। एक जेनोसाइडल वॉर चलाया है जहां पे लोगों ने लोगों को मारा है, मास मर्डर किया गया है selected groups of innocent civilians का। ये सेलेक्टेड ग्रुप्स कौन कौन से हैं? 6 मिलियन ज्यूज, सोचिए 60 लाख ज्यूज को मार दिया गया, 2 लाख जिप्सीज को मार दिया गया, 1 मिलियन पॉलिश सिविलियंस को मार दिया गया, 70,000 जर्मन्स जो कि मेंटली या फिजिकली डिसेबल्ड थे उनको मार दिया गया। कहने का मतलब यह है कि अगर जर्मनी में आपको कोई फिजिकल डिसेबिलिटी हो, आप लायक नहीं हो कि आप आर्मी ज्वाइन कर सको, तो आप कमजोर समझे जाओगे और कमजोर लोगों के लिए नाजिज्म में कोई जगह नहीं है, आपको मार दिया जाएगा, ठीक है भाई। और जो पॉलिटिकल अपोनेंट्स हैं उनको तो मारा ही गया। पॉलिटिकल अपोनेंट्स को तो सबसे पहले एलिमिनेट किया जाता है, ये तो सबसे बड़ा डेंजर होते हैं एक लीडर के। फिर भाई नाजीज ने अलग-अलग तरीके निजात किए लोगों को मारने के। तो भाई गैस चैम्बर में बंद करके गैस चला दी, तो ऑशविट्स में बहुत सारे गैस चैम्बर्स पाए गए हैं जहां पे पता नहीं कितने नंबर में ज्यूज को मारा गया। लेकिन जब ये nuremberg tribunal ने अपना डिसीजन सुनाया तो ट्राइब्यूनल ने ज्यादा हार्श डिसीजन नहीं सुनाया नाजीज के अगेंस्ट। केवल 11 नाजीज को मौत की सजा दी गई, बहुत सारे नाजीज को लाइफ इंप्रिजनमेंट दिया गया। तो कहीं ना कहीं नाजीज और जो जर्मनी के जो हिटलर के अंदर काम करने वाले लोग थे उन्होंने जो कुछ भी किया उनको सजा मिली, बट सजा बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट नहीं दी। और एलाइड पावर्स ने जानबूझ के सजा हार्श नहीं दी, क्योंकि एलाइड पावर्स को यह बात पता थी कि Second World War के बढ़ने की एक ही वजह है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो ट्रीटी ऑफ वर्साइली हुई थी उसमें जर्मनी के ऊपर बहुत गलत और बहुत क्रूअल टर्म्स डिक्टेट किए गए थे। अगर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी के ऊपर इतने क्रूअल टर्म्स नहीं डिक्टेट किए जाते तो शायद सेकेंड वर्ल्ड वॉर होता ही नहीं। तो इस चीज को ना रिपीट करने के लिए अलाइड पावर्स ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी को उतने गलत स्टेटमेंट्स नहीं दिए। तो मतलब यहाँ पे जो हेलमेथ के फादर का डर था, ये डर उतना सही साबित नहीं हुआ। हेलमेथ के फादर को लगा कि भाई अगर नाजीज सबको मार रहे हैं तो जब बाकी लोग आएंगे तो वो भी नाजीज को वैसे ही मारेंगे, बट वैसे नहीं मारा गया। ओके, लेकिन डर था, जब आप खुद गलत करते हो ना तो आप हमेशा डर में जीते हो। आप याद रखना दोस्तों, कभी आप इस चीज को खुद महसूस करोगे, जब भी आप कुछ गलत काम करते हो ना, हो सकता है कि आपके उस गलत काम के बारे में आसपास किसी को पता भी नहीं हो, बट आपके अंदर एक डर होता है, आपको ऐसा लगता है कि शायद ये मुझे इसलिए देख रहा है चूंकि मैंने कुछ गलत किया है, चूंकि वो डर आपके दिमाग के अंदर है। हो सकता है उसको पता हो कि आपने कुछ गलत किया हो, लेकिन अगर उसको नहीं भी पता है तो भी आपको लगेगा कि भाई वो मुझे गलत तरीके से देख रहा है, मैंने कुछ गलत किया है। ठीक है, इसलिए जितना हो सके गलत मत ही करिए। आगे बात करते हैं जेनोसाइडल। जेनोसाइडल का मतलब क्या होता है? Killing on large scale leading to destruction of large sections of people, मतलब एक मैसिव स्केल पे लोगों को मारना, इसको बोलते हैं जेनोसाइडल। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। वही चीज लिखी जो मैंने अभी आपको बताई, everyone came to feel that the rise of Nazi Germany could be partly traced back to German experience at the end of First World War. What was this experience? तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के एंड पे जर्मनी के साथ एक्चुअली में ऐसा हुआ क्या कि जर्मनी सेकेंड वर्ल्ड वॉर को शुरुआत करने के लिए यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल बन जाएगा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के एंड पे कुछ तो हुआ होगा जर्मनी के साथ ऐसा कि जर्मनी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इतना ब्रूटल हो गया। यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। ये देखिए एक मीटिंग है दोस्तों, बीच में यहाँ पे हिटलर खड़े हुए हैं, हे हिटलर, ठीक है ना, यहाँ पे करके ये सबको शपथ दिला रहे हैं, पूरा ग्रुप खड़ा हुआ है, यहाँ पे नाजी झंडे फहर रहे हैं। इस तरीके की जो सीन्स थे वो 1939 से लेकर 1945 तक बहुत कॉमन थे, कहाँ पे? जर्मनी में। आगे बात करते हैं birth of the Weimar Republic. भाई जर्मनी नो डाउट एक बहुत पावरफुल एम्पायर था। यूके को टक्कर देने में जर्मनी कहीं से भी कम नहीं था, चाहे मिलिट्री का फील्ड हो, चाहे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, और चाहे आपका मिलिट्री, मतलब कोई भी साइंस एंड टेक की बात कर लीजिए, इनोवेशन की बात कर लीजिए, जर्मनी किसी भी चीज में इंग्लैंड से पीछे नहीं था। Early years of the twenty century में जर्मनी बहुत तेजी से लड़ा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी इन्वॉल्व था। फर्स्ट वॉर लड़ा गया 1914 से 1918 तक। जर्मनी के साथ कौन था? ऑस्ट्रियन एम्पायर था। किसके अगेंस्ट लड़ रहे थे ये लोग? अलाइज के अगेंस्ट लड़ रहे थे। अलाइज में कौन कौन थे? इंग्लैंड, फ्रांस और रशिया। ठीक है भाई, सब लोगों ने वॉर को ज्वाइन किया इंथुजियास्टिकली। इन्होंने सोचा कि थोड़ा लड़ लेते हैं। एक्चुअली में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ाई इसलिए गया था कि सब लोग अपनी कॉलोनीज को प्रोटेक्ट कर रहे थे। इंग्लैंड सोचा था कि हमारे पास जो कॉलोनी है हम उस पर कब्जा रखें, फ्रांस सोच रहा था हमारे पास जो कॉलोनी है हम उस पर कब्जा रखें, जर्मनी सोच रहा था हमारे पास जो कॉलोनी है हम उस पर कब्जा रखें। तो सब अपनी अपनी कॉलोनी पे कब्जा रखने के चक्कर में थे। वॉर खिंचता चला गया, कोई भी डिसीजन विनर निकल के आ नहीं रहा था, यूरोप से सारे रिसोर्सेज खत्म होने लगे। ठीक है ना, शुरुआत में जब वॉर शुरू हुआ तो जर्मनी ने फ्रांस और बेल्जियम को ऑक्यूपाई कर लिया। बाद में एलाइज की मदद के लिए यूएस आ गया 1917 में। ठीक है, जर्मनी हार गया, सेंट्रल पावर्स नवंबर 1918 में हार गई। इंपीरियल जर्मनी जब हारा तो एम्परर ने गद्दी छोड़ दी। जब एम्परर ने गद्दी छोड़ दी तो एलाइज को मौका मिल गया। अब उस समय पे जो एलाइज पावर्स थी ना, एलाइड पावर्स थी आपकी यूके और ये जो फ्रांस जैसी पावर्स थी, इनका जो माइंडसेट था ना वो कॉलोनियल था। दुनिया भर में इनकी कॉलोनीज थी। जर्मनी जब हारा तो जर्मनी की जितनी भी कॉलोनीज थी वो यूके फ्रांस ने आपस में बांट ली। जर्मनी का बहुत सारा हिस्सा जर्मनी से छीन लिया। कुल मिला के जर्मनी के ऊपर बहुत गंदे टर्म्स इंपोज किए गए। क्या क्या इंपोज किए गए वो देखते हैं। जब जर्मनी हार गया और जर्मनी का एम्परर स्टेप डाउन कर गया तो वाइमार नाम की जो जगह है जर्मनी, वहां पे नेशनल असेंबली मिली जर्मनी की, और बोला गया कि भाई जर्मनी में एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा जिसका फेडरल स्ट्रक्चर होगा। इस जर्मन पार्लियामेंट में, जिसको रिचस्टैग भी कहा गया, लोग इलेक्ट किए जाएंगे on the basis of equal and universal votes, और ये वोट कौन देगा? तो सारे एडल्ट्स देंगे, वुमेन को इंक्लूड करके। लेकिन ये जो रिपब्लिक बना वो जर्मनी के लोगों को ही पसंद नहीं आया। उस समय पे जर्मनी के हालात बहुत गंदे थे। जर्मनी में वॉर की वजह से बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हो चुका था, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा था, ब्रेड ही इतनी महंगी मिल रही थी, लोगों के पास खाने के पैसे नहीं थे, और ऊपर से इतना सारे फाइन्स, इतनी सारे पेनाल्टीज, इतनी सारी वॉर इंडेमनिटी इंपोज कर दी एलाइड पावर्स ने जर्मनी के ऊपर कि लिटरली जर्मनी यहाँ पे कंगाल होने की स्थिति में पहुंच गया। तो जर्मनी के ऊपर इतने एक्सक्रूशिएटिंग टर्म्स लगाए गए ना कि भाई वो जर्मनी को लोगों को समझ में नहीं आया। जर्मनी ने बोला कि ऐसी डेमोक्रेसी, ऐसी पॉलिटी, ऐसी आजादी हमको नहीं चाहिए, ये बात बोली गई। तो जो पीस ट्रीटी साइन हुई थी वर्साइले में, जो कि अलाइज ने साइन की थी, वो एक हार्श और एक बहुत ही ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी थी जर्मनी के लिए। जर्मनी ने अपनी सारी ओवरसीज कॉलोनी खो दी, मतलब जितनी भी कॉलोनीज थी, जर्मनी भी एक कॉलोनियल पावर था, उसके पास भी कॉलोनीज थी, जैसे ब्रिटेन के पास इंडिया था वैसे जर्मनी के पास भी बहुत सी कॉलोनीज थी। उन सारी कॉलोनीज को बंदर बांट कर लिया, यूके फ्रांस ने अपने अंदर बांट लिया, जर्मनी को ठेंगा मिला। जर्मनी की लगभग 10% पॉपुलेशन जर्मनी के पास चली गई। पॉपुलेशन जाने का मतलब है ह्यूमन रिसोर्सेज का जाना। जर्मनी की 13% टेरिटरीज चली गई, 75% of iron reserves of Germany, 26% of coal reserves of Germany चले गए फ्रांस के पास, पोलैंड के पास, डेनमार्क के पास, लिथुआनिया के पास। एलाइड पावर्स ने जर्मनी को डीमिलिटराइज कर दिया, बोला कि आप अपनी मिलिट्री मेंटेन नहीं कर सकते इसकी ताकत को कम करने के लिए। तो कहीं ना कहीं ये एक एक्सक्रूशिएटिंग और ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी है कि आप एक कंट्री को हटा बोल रहे हो कि अपनी मिलिट्री तुम नहीं मेंटेन करोगे। फिर भाई जो वॉर गिल्ट क्लॉज लगाया गया उसमें ये बोला गया कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? जर्मनी रिस्पॉन्सिबल है, तो जर्मनी को पैसा देना पड़ेगा। तो भाई जर्मनी को बोला गया कि आप कंपनसेशन पे करेंगे कितने का? 6 बिलियन पाउंड्स का। उस समय पे 6 बिलियन पाउंड्स, आज की डेट में 6 बिलियन पाउंड्स एक बहुत बड़ा अमाउंट है, और उस समय पे 6 बिलियन पाउंड्स कितना बड़ा अमाउंट है इसको सोच पाना ही मुश्किल है। मान के चल लीजिए कि एक बिलियन पाउंड्स आज की डेट में अगर 90 का कन्वर्जन रेट लीजिए, एक पाउंड पे 90 रुपए लीजिए, तो कितने हो गए? 9000 करोड़ रुपए हो गए। और 6 बिलियन पाउंड कितना हो जाएगा? चौवन हजार, पचपन हजार करोड़ रुपए मान लीजिए। तो इतना उस समय पे जर्मनी को बोला गया कि पैसा वापस करो। फिर भाई जो एलाइड आर्मीज थी उन्होंने रिसोर्स रिच राइनलैंड को अपना लिया। नाइनटीन ट्वेंटीज में पूरा का पूरा राइनलैंड किसके पास रहा? तो एलाइड पावर्स के पास रहा। ठीक है, तो कुल मिला के वर्सैली में बहुत ही हार्श, बहुत ही गंदी और बहुत ही क्रूअल ट्रीटी इंपोज की गई जर्मनी के ऊपर। आप देखिए, पहले यहाँ पे आपको जितने भी इलाके नजर आ रहे हैं थोड़े थोड़े ब्लू में, जैसे कि जो राइनलैंड वाला इलाका था, ये राइनलैंड वाला इलाका पहले पूरी तरीके से जर्मनी कंट्रोल में था। इस राइनलैंड वाले इलाके को यूके फ्रांस ने ले लिया और इसके सारे मिनरल रिसोर्सेज को अपने कंट्रोल में ले लिया। फिर ये वाला जो इलाका था नॉर्थ स्वेल्सविक का, इधर वेस्ट प्रेशिया और पोसेन नजर आ रहा है आपको, नीचे अपर साइलेसिया नजर आ रहा है, इधर लोरेंस एल्सेस नजर आ रहा है, ये सारा इलाका, इधर ये वाला इलाका, ये सारे इलाके जर्मनी से छीन लिए गए। समझ गए? उसके बाद आप देखिए कि ये वाला जो इधर इलाका है, this one, this one here, ठीक है, तो ये इस तरीके के इलाके चले गए आपके लीग ऑफ नेशंस कंट्रोल में। कुल मिला के यहाँ पे भी जो इलाका है इधर, ये भी लीग ऑफ नेशंस के कंट्रोल के अंदर चला गया। उन्नीस लीग ऑफ नेशंस क्या है, 1945 के बाद बना यूनाइटेड नेशंस, ठीक है। तो Second World War के बाद ओवरऑल दुनिया भर में जो इंटरनेशनल सिनारियोज थे उनको सुधारने के लिए जो बॉडी बनी उसको बोला गया United Nations. First world war के बाद जो बॉडी बनी थी वो थी League of Nations. League of Nations ने एफिशिएंट तरीके से, इनएफिशिएंट तरीके से काम किया और जर्मनी को यहाँ पे पूरी तरीके से सेक्लूड कर दिया। जर्मनी की जमीन छीनी गई, ठीक है, जर्मनी की ओवरसीज कॉलोनीज छीनी गई, जर्मनी के लोग जर्मनी से अलग कर दिए गए। कुल मिला के जर्मनी में डेमोक्रेसी लाई गई। उसके बाद भी इतनी हार्श ट्रीटी कि भाई बहुत लंबे समय तक जर्मनी लोन ही देता रहेगा। तो भाई ये जो वर्सैली ट्रीटी थी ना, इसने जर्मन लोगों के अंदर के सेल्फ कॉन्फिडेंस को तोड़ दिया। जब लोगों के अंदर के सेल्फ कॉन्फिडेंस को आप तोड़ोगे तो भाई आप बच के नहीं निकल पाओगे, और यही होगा। बाद में यही लोग हिटलर के अंदर उठेंगे। ऐसा नहीं है कि जर्मनी के लोगों को हिटलर की आइडियोलॉजी अच्छी लग रही थी, जो हिटलर इतने सारे लोगों को मार रहा था वो अच्छा लग रहा था, ये नहीं अच्छा लग रहा था। ये जो अत्याचार हुआ था जर्मनी के लोगों के साथ, इसके अगेंस्ट रिस्पॉन्स तो आना ही था और वो आया। यहाँ पे मैं ये वीडियो खत्म कर रहा हूँ, जल्द ही मैं आगे अपने इस टॉपिक के साथ कंटिन्यू करूंगा। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना। Have a great day. Good.